हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे आई मसल्स के बारे में, देखेंगे कौन-कौन से मसल्स इन्वॉल्व हैं आई मूवमेंट के लिए एंड उनकी नर्व सप्लाई कौन-कौन सी है। एंड साथ ही में मैंने एक मॉडल बना रखा है छोटा सा आई का, जिसमें आपको समझ आ जाए कि कौन सी मसल्स कहाँ से अराइज हो रही है और कहाँ पे अटैच हो रही है। ओके, तो इसे भी आगे देखेंगे। तो प्लीज़ आज का टारगेट रखते हैं लाइक का, मैंने आज से पहले कभी रखा नहीं तो इस बार रख लेते हैं, थर्टी लाइक्स का टारगेट रखते हैं। ओके, तो I know आप लोग कर देंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको देखेंगे कि आई मसल्स, जिनको हम बोलते हैं EXTRA OCULAR MUSCLES भी बोलते हैं, तो हम उसको लिखते हैं extra, extra ocular muscles. Okay, now extra ocular muscles को हम लोग दो में डिवाइड करेंगे। ओके, दो डिवीजन करते हैं इसकी, कौन कौन सी, वॉलेंट्री मसल्स और इनवॉलेंट्री मसल्स। ना वॉलेंट्री मसल्स आपको पता ही है कौन कौन सी होती हैं, क्या होती हैं। वॉलेंट्री मसल्स जिन्हें हम खुद कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होती, ये वॉलेंट्री मसल्स इसमें है सेवन, कितनी, सेवन आपको याद रखनी है। और जो इनवॉलेंट्री मसल्स हैं, जो इसमें इन्वॉल्व हैं, इनवॉलेंट्री मसल्स, ठीक है, जो हमारे कंट्रोल में होती नहीं है, तो इनका नंबर है थ्री, ठीक है। वॉलेंट्री मसल्स का है सेवन और इनवॉलेंट्री मसल्स का नंबर है थ्री EXTRA OCULAR MUSCLES के अंदर। नाउ पहले छोटा सा है टॉपिक इनवॉलेंट्री मसल, तो इसको देख लेते हैं सबसे पहले। इसमें तीन है, सुपीरियर, इंफीरियर और ऑर्बिटलिस मसल। एक है superior tarsal, okay, next, next है इंफीरियर टार्सल, एंड जो तीसरा है वो है आपका है ऑर्बिटैलिस मसल, ऑर्बिटैलिस, ठीक है, मसल। नाउ इनकी जो नर्व सप्लाई है वो है सिंपैथेटिक नर्व के द्वारा होती है, क्लियर। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि जो इन तीनों की नर्व सप्लाई है वो किससे हो रही है, सिंपैथेटिक नर्व्स। ओके, नाउ अब बढ़ते हैं वॉलेंट्री मसल्स की तरफ। Now voluntary muscle को हम वापस तीन डिवीजन करेंगे इसके। ओके, तीन डिवीजन किए इसके, कौन कौन से हैं, रेक्टस मसल्स में ओब्लिक मसल्स और एलपीएस। अब ये क्या है बताता हूँ। सबसे पहले है रेक्टस। जो रेक्टस है इसके होते हैं चार। नेक्स्ट हमने बोला था ओब्लिक, ओब्लिक, तो ओब्लिक मसल्स में हैं दो, और जो हमने बोला था एलपीएस, एलपीएस एक ही मसल का नाम है, उसका नाम है लिवेटर पैल्पेब्रे सुपीरियरिस, ओके, तो एल पी एस, ठीक है। नाउ सबसे पहले बात करते हैं रेक्टस मसल की। तो हमने बोला कि इसमें रेक्टस में चार होते हैं, तो चार कौन कौन से होते हैं? सुपीरियर, इंफीरियर, लेटरल और मीडियल। सुपीरियर, इंफीरियर, लेटरल और मीडियल, ठीक है। Superior rectus, inferior rectus, lateral rectus और मीडियल रेक्टस। अब ओब्लिक की बात करें तो ओब्लिक में हमने बोला कि दो होते हैं, तो एक है सुपीरियर, सुपीरियर ओब्लिक और दूसरा है इंफीरियर ओब्लिक, ठीक है। इसमें लेटरल और मीडियल नहीं है, इसमें सिर्फ सुपीरियर और इंफीरियर है। नाउ बात करते हैं जब इनकी अब, अ, जो रेक्टस मसल्स होती हैं, जो चार रेक्टस मसल्स होती हैं, इनका ओरिजिन कहाँ से होता है? ओरिजिन इनका मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। इन चारों का ओरिजिन कहाँ से हो रहा है? इनका ओरिजिन हो रहा है कॉमन टेंडिनस रिंग से, जिसको एनुलस ऑफ जिन भी बोलते हैं। ये सब मैं इसको आपको मॉडल में दिखाऊंगा, पहले मैं ये चार्ट क्लियर कर देता हूँ आपको, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं originates from common tendinous ring, ठीक है। ये सब originates from the common tendinous ring और अटैच कहाँ पे करती है अपना आपको, ये यहाँ पे लिख देता हूँ। ये तो एक पॉइंट हो गया। नेक्स्ट पॉइंट इसका ये है कि ये अटैच कहाँ पे करती हैं? Attach to the sclera of the eyeball. तो ये है attach to the sclera of the eyeball, ठीक है। क्लियर हो गया, रेक्टस क्लियर हो गया आपको। अब हम बात करते हैं ओब्लिक की। तो सुपीरियर ओब्लिक और इंफीरियर ओब्लिक था, तो इनके ओरिजिन, जैसे इनके ओरिजिन तो सब सेम ही है, लेकिन इनके ओरिजिन अलग-अलग हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुपीरियर की। अगर हम बात करें सुपीरियर की ओरिजिन कहाँ से हो रहा है, तो सुपीरियर का ओरिजिन हो रहा है body of the sphenoid bone, ठीक है। यहाँ पे originates from the body of the sphenoid bone, ठीक है। इतना याद रखना है आपको। और ये आपका अपना अटैच कहाँ पे कर रही है अपना आपको, and attaches to the posterior of the sclera. Clear हो गई बात। और हम बात करें इन्फीरियर की, इन्फीरियर का मैं यहाँ पे लिख देता हूँ।
इसका ओरिजिनेट, ओके, ये ओरिजिनेट फ्रॉम द एंटीरियर, ठीक है, कहाँ से? Originate from the anterior aspect of the orbital floor. Clear हो गई बात? ये सब आपको याद रखनी चीज़ें, ठीक है। एंड इसका अटैच है, ये भी attach to the posterior of the sclera होगी, ठीक है। लास्ट ये हमारे पास जो ये वाली मसल है लीविएटर पैल्पेब्रे सुपेरियलिस, ये कहाँ पे ओरिजिनेट हो रही है? It originates from the lesser wing of the sphenoid bone. यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, originates from the lesser wing of the sphenoid bone, ठीक है। एंड ये भी अटैच कहाँ पे करती है अपना आपको? ये अटैच करती है superior tarsal plate of the eyelid, क्योंकि ये जो हमने बोला था कि जो आपकी ये वाली है लीविएटर पैल्पेब्रे सुपेरियलिस है, ये आपका, आपको अटैच कहाँ पे होती है? ये ये मूवमेंट करती है आपके आईलिड का, जबकि जो आपका रेक्टस मसल्स है और आपकी जो ओब्लिक मसल्स हैं, ये दोनों ओब्लिक और रेक्टस और ओब्लिक मसल ये आपके आई बॉल की मूवमेंट करती है, लेकिन जो लीवेटर पैल्पेब्रे सुपेरियलिस है ये आपके, आपकी जो आईलिड है, अपर आईलिड, उसका मूवमेंट करती है। नो, अब बहुत लोगों को इससे भी कन्फ्यूजन हो गया होगा, ठीक है, जिसके जिसको समझ नहीं आया होगा, तो अब मॉडल लेके आते हैं, ठीक है। ये ये मैंने एक मॉडल बना रखा, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो ये जो ग्रीन पार्ट है ये तो आई बॉल है आपका, ठीक है, समझ ही आ रहा होगा। अब इनका आप देखो, ये जो मैंने येलो से बनाए हैं, ठीक है, ये है, ये इसके नीचे ये वाइट है, वाइट के नीचे भी येलो एक है, देखो एक ये है और एक नीचे है, तो ये आपकी जो येलो है ये रेक्टस मसल्स हैं। ओके, हमने बात की थी चार रेक्टस मसल्स की, सुपीरियर, इन्फीरियर, तो ये आपका सुपीरियर है जो ये वाइट वाले के नीचे है, ये सुपीरियर है, ओके, ये इन्फीरियर वाला है, ये आपका लेटरल है और ये आपका मीडियल है। एंड ये कहाँ से, मैंने आपको क्या बोला था, ये ओरिजिनेट कहाँ पे हो रहे हैं, कॉमन टेंडिनस, ये जो मैंने ब्लैक कलर का एक यहाँ पे बना रखा है ये, तो ये सब देखो, ये सब चारों इसी से मिल रही है ना, तो ये क्या है, कॉमन टेंडिनस रिंग है ये, ठीक है। यहाँ से ओरिजिनेट होके और ये कहाँ पे अटैच हो रही हैं, देखो कहाँ पे अटैच हो रही है, स्क्लेरा पे, ठीक है। ये चारों देख रहे हो, चारों स्क्लेरा पे अटैच हो रही हैं। तो ये तो हो गया आपकी रेक्टस मसल। अब हम बात करते हैं ओब्लिक मसल की। ओब्लिक मसल्स क्या होती हैं, ये देखो इनका ओरिजिन यहाँ से नहीं है, याद रखना कि जो रेक्टस मसल्स हैं इनका तो ओरिजिन है इससे, टेंडिनस रिंग से, लेकिन आपकी जो ये है, ये है आपकी जो मैंने रेड में किया, एक ये है रेड की, ठीक है, ओब्लिक मसल, और एक ये है ये, ठीक है। तो ये सुपीरियर ओब्लिक मसल है और ये जो नीचे है ये इंफीरियर ओब्लिक मसल्स हैं, ठीक है, समझ आ गई बात। और ये जो वाइट से मैंने बनाया है ये है लिवेटर, ठीक है, लिवेटर पैल्पेब्रे सुपेरियलिस, ये जो आपके आईलिड को सप्लाई कर रही है, जो आपकी, ठीक है, जो आईलिड पे कर, जो मसल कंट्रोल कर रही है, ये वाली मसल है वाइट कलर वाली, ओके, देख सकते हैं।
ठीक है, तो अब बात करते हैं हम इसकी नर्व सप्लाई के बारे में। हमने ये सब तो देख लिया कि कहाँ कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है, कहाँ पे अटैच हो रही है, उनके नाम क्या क्या हैं। अब हम बात करेंगे कि नर्व सप्लाई क्या है। इनवॉलेंट्री की तो हमने देख ली थी कि सिंपैथेटिक नर्व से होती है इन तीनों की, लेकिन अब इनकी क्या क्या होती हैं, तो उसके लिए एक ट्रिक है, आपको याद रखना है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ऑल सोलर, ठीक है, ऑल सोलर। अब इसका मतलब क्या है, आपको उसका क्या समझ रहे हैं इससे मतलब? देखिए एस जो एस ओ क्या है, सुपीरियर ओब्लिक, तो सुपीरियर ओब्लिक आपका, इसके हम नंबर दे देते हैं four. L R, L R क्या है आपका, लेटरल, ये है लेटरल रेक्टस, तो इसका नंबर मैं सिक्स दे देता हूँ। हाँ, ये ए एल एल है मतलब ऑल, तो ऑल मतलब जितनी और जो मसल्स हैं ये, ये सब क्या है, इनके लिए number three nerve. Okay, number three nerve कौन सी होती है, ऑक्यूलोमोटर नर्व। तो ऑक्यूलोमोटर नर्व सबको सप्लाई करेगी, पर जो आपका ये है S O that is superior oblique है, इसको सप्लाई करेगी नंबर फोर वाली नर्व कौन सी है, वो ट्रोक्लियर नर्व। और आपकी एल आर, जो एल आर है कौन सी है, लेटरल, आपकी लेटरल रेक्टस, इसके लिए number six abducent nerve. Okay, तो ये आप इससे याद कर सकते हो कि कौन कौन सी में कौन सी नर्व सप्लाई कर रही है। आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी एंड इस मॉडल ने थोड़ी सी आपको हेल्प की है तो प्लीज़ लाइक करना, एंड इससे क्योंकि आपको आइडिया तो मिली ही क्या होगी कौन सी मसल्स कहाँ पे है, ठीक है, कैसी आ रही है, कहाँ से आ रही है। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसकी मूवमेंट की, कैसे मूवमेंट कराती हैं आई बॉल की, क्योंकि अगर इसी में करता तो काफ़ी वीडियो लंबी हो जाती। तो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, एंड हाँ थर्टी लाइक्स का टारगेट है तो प्लीज़ उसे ज़रूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।